सूरत, तापी नदी के किनारे बसा हुआ गुजरात का एक गतिशे शहर इस शहर की एक खूबी रही है यहां महनत करने वालों को हमेशा सराहना और सफलता प्राप्थ हुई है और इसलिए डायमेंड और टेक्स्टाइल इंडूस्ट्री में अपनी अलग पैचान बनाने वाले सूरत ने विश्व भर में अपना नाम रौशन किया है तेजी से बढ़ रहे विकास की वज़े से यह शहर इंवेस्टर्स की सबसे पसंदिदार जगाओं में से एक है यहां व्यापार के साथ साथ अपनी आदुनिक सुविदाओं से सज सुन्दर घर का सपना हर कोई देखता है और अगर यह कहा जाए कि सूरत को और ज़्यादा खुबसूरत बनाने में शगुन डेवलपर्स का बहुत महत पुपूर्ण योगदान है तो यह गलत नहीं होगा पिछले कई सालों से शगुन डेवलपर्स अपने काम्याप प्रजेक्स की द्वारा सूरत के आर्किटेक्चर में परिवर्तन दाने के अनेक प्रयास करता आ रहा है सिगनेचर होम्स, शगुन विला और सेंटम विला की सफलता के बाद शगुन डेवलपर्स दान्डी रोड पे अपना एक अलग प्रजेक्स लेके आ रहा है मलबरी होम्स, नेचर के पास, नेचर के साथ हम नेचर से जितने करीब रहते हैं, उत्ता ही हम mentally healthy and happy रहते हैं पर आज केल के जमाने में तेजी से बढ़ते होई infrastructure की वज़े से हम नेचर से बहुत दूर हो चुके है हमारे घर के आसपास की जगा मानों सीमेंट और कॉंक्रेट के जंगल जैसी हो गई है इसलिए शायद एक मानसिक सुकून की हमेशा कमी लगती हावर्ट के एक long term research से ये साबित हुआ है कि जिन लोगों के घर के आसपास के 800 मीटर के दाइरे में ग्रीनेरी है उनके natural reasons से depression का level 12% कम होता है बहतर mental health, social engagement, physical activity, air pollution की कमी ऐसे factors इस study को support करते हैं याद कीजिए याद कीजिए आपने शहर के शोर शराबे और प्रदूशन से दूर सुकून की साथ कब ली थी शायद शेद याद ही नहीं होगा पर एक दूसरी बात भी है सुकून पाने के लिए हम अपनी family responsibilities को ignore तो नहीं कर सकते ना इसलिए mulberry homes एक ऐसी जगा पे है जो nature से नस्दीक तो है पर आधुनिक सुविदाओं से दूर भी नहीं है इस जगा की खासियत के बारे में कहा जाए तो यहाँ पे Metro 10 प्रजेक्ट पास हो चुका है यानि connectivity का कोई tension नहीं है इस इलाके में जाने माने 8 international school है जिनकी दूरी आप मिंटों में तैय कर सकते है शगुन डैवलपर्स ने हमेशा इस बात का ध्यान रखा है कि मकान केवल आलेशान ना हो पर उसमें सारी सुविधाए भी हो इसलिए यहाँ आपको एक शांदार लाइफस्टाल जीने का एसास करवाती हुई पचास से भी जादा फाइस्टाल लेवल के एमिनिटीज मौझूद है और रहा सवाल क्वालिटी का तो इमारत बनाने के लिए जिन चीजों का उप्योग किया जाता है उससे पहले लैबोरेटरी में टेस्ट करवाया जाता है फिर तसली हो जाने के बाद ही उन चीजों का इस्तमाल किया जाता है आलिशान घर बेशुमार फैसिलिटीज और कुदरत का सानिद्य जो सुन्दर हो परिवार के लिए महफूज हो और सब को जोड़ के रखे ऐसा स्वर्ग जैसा घर हो मल्बरी होम्स अ प्रजेक्ट बाद शगून देवर्पर्स वे बिल्ट रस्ट और ट्रांस परेंसी